Uh, आज कुछ हम लोग को पढ़ाई नहीं करना है। I request all of you to switch on your cameras ताकि हम लोग एक इनफॉर्मल वे में बात कर पाए एंड अपने समझ पाए कि अपने को कैसे करके आगे प्रोसीड करना है सिलेबस में एंड लाइफ में। तो सब लोग प्लीज uh, अपना कैमरा ऑन रखेंगे during the session. It's a basic request that I am placing, क्योंकि आज आप लोगों को कुछ भी पढ़ाई नहीं करना है। देखो फिजिकल होता है तो हम लोग अपने स्टूडेंट से काफी इंटरेक्शन रखते हैं, बात बात भी होता है, but since it is all online and digital तो बिल्कुल भी ऐसे बात भी नहीं हो पाता है एंड समझ में भी नहीं आता कि किस बच्चे को कहाँ पर प्रॉब्लम हो रहा है, कि वो कैसे पढ़ रहा है नहीं पढ़ रहा है। तो दैट इज वाई समझेंगे एक दूसरे को और अच्छे तरीके से। सब लोग प्लीज अपना कैमरा ऑन रखेंगे and then we can start the session. चलो फटाफट से सब लोग ऑन करो, क्या हुआ? अलग से एक करके बोलना होगा मेरे को। आदेश, शैली, हर्षिता, तिशु, अदिति, गोविंद, हर्षित, अव्या, कुणाल, जयदित्य, अक्षत, आर्यन कोठारी, शिवम खेमका, स्नेहल शारदा, इशिका, वैभव। खाली हर्षिता को छोड़ के बाकी सब ऑन करेंगे। जयदित्य, अक्षत, शिवम, सार्थक, वैशाली, रुचिका, सब लोग अपना कैमरा ऑन रखेंगे सेशन में। अभी भी बहुत लोग ऑन नहीं किए, मैं स्टार्ट ही नहीं करूंगा जब तक सब ऑन नहीं रखेंगे, या फिर तुम लोग मीटिंग छोड़ सकते हो। गोविंद सिंगला, अदिति सुराना, हर्षित अग्रवाल, वित्तल चोखानी, सार्थक भगत, ओके, तो देखो लाइक, uh, CM1 जो पेपर है, लाइक जनरली क्या होता है, ये बहुत लोगों का फर्स्ट पेपर होता है या फिर सेकंड पेपर होता है, ठीक है। तो थोड़ा इसको, uh, फर्स्ट पेपर में समझने में थोड़ा डिफिकल्टी होता है कि अपने को, uh, कैसे क्या प्रोसीड करना चाहिए। Since now we are in the midway and, uh, I welcome you all. बहुत लोगों ने हम लोग को जस्ट अभी ज्वाइन किया है, ठीक है, तो आई वेलकम यू ऑल। जैसे बहुत लोगों ने अभी जस्ट लास्ट वीक में ज्वाइन किया है, कुछ लोगों ने दो वीक पहले। तो मेनली किस तरीके से हम लोग को इसका अप्रोच रखना चाहिए ताकि हम लोग को बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं हो, ठीक है। तो जस्ट पहले थोड़ा बेसिक मैथ्स करते हैं। तो जैसे अगर आप लोग बात करें पूरे ड्यूरेशन, लाइक कोर्स का ड्यूरेशन का, इट इज रफली 200 आवर्स, ओके। तो एक बार आपको जो पूरा सिलेबस है वो कंप्लीट करने के लिए 200 घंटे का प्रिपरेशन चाहिए, चाहे आप क्लास 12 में हो, चाहे आप लाइक फर्स्ट ईयर में हो, चाहे आप ग्रेजुएट हो, ठीक है, एंड सो ऑन। लाइक अगर मान लो किसी का इंटेलेक्ट थोड़ा हाई है तो मे बी उसको 20-30 घंटा जल्दी हो जाए, बट मोटा मोटी एक बार प्रिपेयर करने में अपने को 200 घंटा लगता है। तो इस 200 घंटे को अपने को क्या करना है, small small bits and parts में डिवाइड करना है, ठीक है। आई एम अज्यूमिंग कि अगर अभी हम लोग सब लोग समझो बहुत लोग आगे ही हैं, किसी का 6 चैप्टर हो गया, किसी का 10 हो गया, किसी का 9 हो गया है। अगर मान लो हम लोग सब अभी जीरो पे भी स्टैंड करते हैं ना, तो this is the point, like हम लोग को अभी स्टार्ट करना चाहिए। तो अगर अपने देखें डेली बेसिस में अपने को इक्वल एफर्ट्स लगाना है, लाइक ऑलमोस्ट 50% एफर्ट्स लगाना है पेपर बी में एंड ऑलमोस्ट 50% एफर्ट्स लगाना है पेपर ए में, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जैसे अपने जब क्विज कॉन्टेस्ट किए थे तो बहुत लोग उसमें पार्टिसिपेट भी किया था। उसका मेन मोटिव क्या है कि हम लोग देख पा रहे होंगे कि Excel में बहुत लोग सही से आंसर नहीं कर पा रहे हैं। अपना पीछे में माइंडसेट क्या काम करता है कि अपने को पहले पेपर ए करना है, फिर अपने को पेपर बी करना है, but balancing the two is the key to success. आप अगर दोनों को, अपने को 100 नंबर का पूरा पेपर नहीं बनाना है, डेफिनेटली माइंड में एक है कि अपने को पूरा 100 नंबर का पेपर बनाना है, बस सब चीज को बहुत अच्छे से करना है, but what is our first target? Our first target is to get good score in the examination. तो वो गुड स्कोर कैसे आएगा, जब आप लोग बैलेंस करके दोनों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। एंड ये सब जो एग्जाम है, जैसे मैंने सीए का भी एग्जाम दिया, उसमें आपको पास करते हैं वो लोग 40 में, but they give you an exemption at 60। But if you see the examination structure इसका जो है उसमें आपको पास ही करते हैं वो लोग 60 में। दिस मीन्स कि अगर आपको बहुत अच्छा एक नॉलेज है तो ही आपको वो लोग एग्जाम में पास करेंगे। And there are few misconceptions जो बच्चे लोग अपने मन में बनाते हैं कि CM1 बहुत बड़ा है, बहुत लेंदी है, CS1 तो छोटा है, तो मतलब वैसा कोई बात नहीं है। ऑलमोस्ट ओवर एंड अबव हर पेपर के लिए आपको सेम ड्यूरेशन पढ़ना पड़ता है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं।
तो <clears throat> अगर मान लो दो आदमी है, एक आदमी आपका महीने का दो लाख कमा रहा है और एक आदमी महीने का दो लाख बीस हजार रुपए कमा रहा है, हार्डली फर्क नहीं है। दोनों सेम टाइप का घर में रहता होगा, सेम टाइप का गाड़ी होगा, सेम टाइप का लाइफस्टाइल बिताता होगा। हाँ, दो लाख पांच लाख में फर्क है, ये चीज समझने वाला। तो अगर मान लो कोई एक पेपर है जिसमें अपने को दो सौ घंटे का प्रिपरेशन देना है, किसी में मान लो एक सौ अस्सी, एक सौ पिछहत्तर, तो hardly it matters, hardly it matters whenever you are preparing for the course. तो I expect you all कि आप लोग सब एकदम अच्छे तरीके से लाइक पूरा क्लास नोट्स पढ़िए। मैंने ये चीज बहुत बार लाइव क्लास में भी बताया कि हम लोग सबको लाइक एकदम अच्छे तरीके से पूरा पोर्शन का रिवीजन करना है। अब जैसे मान लो I get some calls की उन लोगों को प्रॉब्लम हो रहा है आगे बढ़ने में कोर्स में, कोर्स में आगे बढ़ने में तो प्रॉब्लम होगा ना, अगर आप लोग पीछे पीछे का रिवाइज नहीं करेंगे तो कोर्स में तो आगे बढ़ने में प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो सबसे पहला जो की पॉइंट है जो आप लोग आज लेके जा रहे हो, the thing is कि आप लोग को ए और बी दोनों को साथ साथ चलाना है। अगर मान लो दिन में चार घंटा पढ़ने का टाइम है तो एक, तो एक वीडियो आप लोग ए का करिए और एक वीडियो आप लोग बी का करिए। This is the first thing that I will suggest you. एक वीडियो ए का और एक वीडियो बी का। उसके बाद में मान लीजिए, आ, उसके बाद में मान लीजिए अगर आ, आप लोग को लगता है कि नहीं यार आज मेरे पास एक्स्ट्रा दो घंटे का टाइम है, तो एक पेपर ए का वीडियो और देख लीजिए। अगर मान लीजिए वीडियो देखने का मन नहीं करे तो जो पढ़ा है उसका असाइनमेंट बना लीजिए। कितना सारा चीज है आपके पास में प्रैक्टिस करने के लिए। जो भी दे रहा है एग्जाम, सबसे पहले आपका धर्म है कॉपी। जो क्लास कॉपी है उससे नाइंटी मार्क्स का आपको एग्जाम में कॉमन मिलेगा। This I can claim in this recording, ठीक है। जो क्लास कॉपी है उससे आपको नाइंटी परसेंट चीज आपके, आपके, आपको एग्जाम में कॉमन मिलेगा, क्योंकि इतना जो हमारा एक्सपैंडेड वीडियो सेट है नाइंटी परसेंट चीज आपको मेरे क्लास कॉपी से कॉमन मिलेगा। तो नाइंटी परसेंट चीज आप अगर क्लास कॉपी अच्छे से करते हैं, वो टाइप का सम्स करते हैं जो मैंने क्लास में कराया है, हाँ अगर हल्का फुल्का एडजस्टमेंट्स आ सकता है, हो सकता है आपको जो मैंने सम कराया है उसमें तीन नए चीज हो, आपके एग्जाम में पांच नई चीज आ जाए, ठीक है। एक और चीज समझिएगा, फाइनल आंसर को सही लाना जरूरी है, बट प्रोसेस पे मार्क्स होता है। अगर एक क्वेश्चन है जिसमें आपका समझिए दस, आई मीन अगर उसमें आपका समझिए दस तो पार्ट्स है, लाइक दस स्टेप है, तो हर एक स्टेप पे मार्क्स है। फाइनल आंसर का सिर्फ लाइक आधा नंबर या फिर एक नंबर होता है। एंड इनका marking system is so superb. For example let's say suppose मेरा आंसर आ रहा था थ्री, ठीक है, लेकिन करेक्ट आंसर is to, तो वो थ्री को लेके बाकी सारे पार्ट्स को इवैल्यूएट करता है, क्योंकि प्रोसेस पे मार्क्स है। ऐसा नहीं कि मान लीजिए आपका कोई क्वेश्चन का कोई फर्स्ट पार्ट रॉन्ग हो गया तो पूरा क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। वो कैरी फॉरवर्ड होता है, वो आपका गलत आंसर, इसलिए तो इतना रुपया लेता है ना ये लोग। अपने, अपने इंडियंस कैसा सोचते हैं कि यार इतना रुपया ले रहा है, कमा रहा है, भयंकर कमा रहा है। उसके पीछे का लॉजिक है। आप लोग कभी एग्जामिनर रिपोर्ट जब आप लोग मंगाएंगे IFoA से, तो उसमें दो एग्जामिनर है जो आपका एग्जाम को चेक करते हैं, एंड अगर उसमें बहुत ज्यादा कोई डिफरेंस होता है तो एक थर्ड एग्जामिनर को चेक करता है। And you can like, like वो फ्रीली अवेलेबल रहता है, आपको एक मेल करना पड़ता है, वो पूरा रिपोर्ट आपके मेल पे आता है।
Indian Institute is also like last time, uh, अभी जो करंट जो रिजल्ट आया कल रात में, they have, they have, they have, uh, given a very high percentage of result this time, and I was shocked, like 3% 4% का जहां पर रिजल्ट होता है वहां पर वो लोग ने काफी अच्छा रिजल्ट किया, almost everyone has cleared the exam, ठीक है। बट उसके बारे में नहीं सोचते हुए हम लोग को पहला बात अभी अपने पास अगर अपने देखें तो 3 मंथ्स रफली है, ठीक है। This comes to approximately 90 days, okay. तो ये 90 डेज को कैसे अपने को यूज करना है ये अपने को समझना चाहिए। तो 90 डेज है, अपने को डिवाइड करना चाहिए अपना पोर्शन को कि मोटा मोटी अपने को 3 बार उस चीज को रिवीजन करना है। तो एक बार अगर अपने अच्छे से पढ़ेंगे तो जुलाई एंड तक अपना सबका एक बार हर चीज बहुत अच्छे तरीके से हो जाना चाहिए, ठीक है। एंड जो लोग मेरा वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं वो लोग को ये चीज पता है कि वीडियो में भी मैंने बहुत सारे रिवीजन Classes डाल रखे हैं। There are a lot of review classes in your video set, if you all have, if you must have seen. मैं बीच बीच में फिर से पूरा चीज रिवाइज करा रहा हूँ, सेम सम को दोबारा कर रहा हूँ, ठीक है। तो अगर मान लो ऐसा कभी कुछ आता है आप उस वीडियो को स्किप मत कीजिए, उसको भी आप देखिए। तो जुलाई एंड तक we should target कि हम लोग को पूरा चीज को एक बार करना है। सर हम तो अभी ज्वाइन किया है, मेरा तो आज ही फर्स्ट डे है, तो मेरे लिए कैसे पॉसिबल होगा? बेटा 2 महीना है, अगर 200 घंटे को आप लोग सिंपली डिवाइड करते हो ना, तो एक दिन में अगर आप तीन, लाइक सपोज करो तीन लेक्चर, तीन लेक्चर का आपका वीडियो ड्यूरेशन is रफली 5 आवर्स या फिर 6 आवर्स करके अगर आप देखते हो, उसके ऊपर से डेली अगर आप 1 घंटा रिविजन करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। You know, आप लोग का तो जैसे एक पेपर है, let me take the example of CA final, it is a tremendous, uh, pressure वाला एग्जाम है और मेरे को नहीं लगता है कि, uh, India में इससे ज्यादा डिफिकल्ट कोई एग्जाम है जो एक माने UPSC definitely it is there, but it is so difficult. वो 16 दिन जो आपको निकालना होता है एक के बाद एक के बाद एग्जाम जब आता है, there are students जो लोग 3 साल में भी उसको क्लियर नहीं कर सकते हैं, और there are students जो लोग ने 3 महीने में भी उसको करके देखा। It all depends कि आप लोग किस तरीके से पढ़ाई करते हैं। अगर मान लो आप जिस दिन कोई भी चीज को पढ़ रहे हैं, ठीक है, अगर आप उसी दिन उसको आधा घंटा 1 घंटा और देके उसको अच्छे तरीके से रिविजन कर लेंगे ना, तो आपके दिमाग में उस चीज का एक स्ट्रक्चर बनता है। उस चीज का अगर आपके दिमाग में एक स्ट्रक्चर बनेगा ना, तो आप जब सेकंड टाइम उस चीज को पढ़ने जाओगे या फिर आप कोई सम को बनाने जाओगे तो आपको बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं होगा उस चीज में। आपको पूरा उसका ढांचा, उसका पूरा स्ट्रक्चर आपके दिमाग में रहेगा। लेकिन अगर आप मान लो खाली Classes देखते जा रहे हो, आप सम्स प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, खाली Classes देखते जा रहे हो, फिर आप पेपर बी को एकदम वीक छोड़ दोगे, तो आप वैसे you are not, you are not planning to pass, you are planning to fail. अगर आप मान लो पेपर बी को एकदम छोड़ ही दे रहे हो तो कि हाँ भाई पहले पेपर ए कर लेंगे फिर अपने पेपर बी करेंगे, it is, it doesn't work like that. आपको दोनों को साथ में लेके चलना पड़ेगा, ए और बी पूरा साथ में लेके चलना पड़ेगा। Participate in the live classes, participate in the quiz contest, ठीक है।
हो सकता है कोई दिन आपसे पढ़ाई नहीं हो, take a break, take a break, कोई दिक्कत नहीं। वीक में एक दिन कुछ मत पढ़िए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप लोग पूरा दिन किताब लेके बैठेंगे उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता है। जस्ट एक थॉट दे रहा हूं आपके मन में, ताकि आपको टाइम ज्यादा होने से अच्छा प्रिपरेशन होता है, एक हद तक सही है, लेकिन हमेशा ये चीज ट्रू नहीं होता है। मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। अगर मान लो कोई बच्चा एक बार फेल हो जाता है तो क्या नेक्स्ट टाइम क्या उसका रैंक वन आता है? बहुत कम केसेस में ऐसा देखा जाता है। नेक्स्ट टाइम भी वो बच्चा डिसेंट स्कोर से ही क्लियर करता है उस एग्जाम को, सेवेंटीज में मान लो, एटीज में मान लो, ऐसा थोड़ी कि उसका रैंक वन आ जाता है, उसका तो छह महीना एक्स्ट्रा था, फिर क्यों नहीं हुआ? हर चीज को पढ़ने का एक ऐप टाइम होता है, एक एक टाइम ड्यूरेशन होता है। आप जब उसको स्किप करते हो ना तो आपको लगता है मेरे पास बहुत टाइम है। आज जैसे मान लो ट्वेल्थ का बोर्ड है, ट्वेल्थ का बोर्ड मान लो दो महीना शिफ्ट हो गया, तो क्या आप लोग सबका रैंक वन आ जाता? ऐसा नहीं है, जितना आना होता उतना ही आता। इस चीज को समझने वाले समझते हैं एंड they plan कि हम लोग को उस तरीके से करना है। आज कल को जाके आप लोग ऑफिस में काम करेंगे, दो साल के बाद में, कोई लोग तीन साल के बाद में, कोई लोग एक साल के बाद में, कोई लोग कर ही रहे हैं, तो क्या ऑफिस में मान लीजिए आप लोग को इतना इजी लगता है वर्क होगा? आठ से आठ, बारह घंटा, तेरह घंटा, सोलह घंटा, दस घंटा, जो भी है काम करना पड़ता है। और अगर मान लो वर्कलोड और आएगा तो आप लोग को काम करना पड़ेगा, वीकेंड्स पे भी काम करना पड़ेगा। थिंक उस समय अगर आपके चार पांच पेपर बचते हैं, how will you manage at that point of time? तो अभी से आप लोग को उस चीज को रेडी करना है अपने आप को। This is not your eleven and twelve और कॉलेज एग्जाम। बहुत लोग फर्स्ट एग्जाम दे रहे हैं, बहुत लोग पहले भी दे चुके हैं। ये प्रोफेशनल एग्जाम है, इसके लिए वही survival of the fittest is the thing. अगर आप लोग हर चीज में Best रहोगे तो ही आप लोग इस एग्जाम को क्लियर कर सकते हो। सब लोग का एग्जाम नहीं क्लियर होता प्रोफेशनल एग्जाम। आप लोग चाहे सौ रकम का सम्स प्रैक्टिस कर लीजिए, एग्जाम में आपको एक नया टाइप का सम ही देखने को मिलेगा। It all depends कि आपने उस कॉन्सेप्ट को किस तरीके से पढ़ा। अपना बेस को, फाउंडेशन को स्ट्रॉन्ग कीजिए। CM1 का जो बुकलेट वन है उसमें जितना टाइम हो सके स्पेंड कीजिए, उसको दो तीन चार बार बनाइए। एक बार आपको वो इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग तक का जो पोर्शन है समझ में आ जाएगा, then I don't think so there is any kind of newness left in doing your project appraisal, bonds, term structure और loan schedule. You just need to practice till equations of value. Okay, and the students those who have joined us recently, उनके लिए मैं बोल रहा हूं, लाइव क्लास का पेस को बिल्कुल ध्यान मत दो कि वो मेरे से आगे निकल गया, ऐसा है वैसा है, ठीक है। मैंने तीन महीना में सीए फाइनल का एग्जाम पढ़ के दिया था। लोग तीन तीन साल पढ़ते हैं, बस तीन महीना था, मैं पूरा पूरा दिन पढ़ता था, मैं सोलह सोलह घंटे पढ़ता था उसके लिए, क्योंकि मेरे को पता था this is the attempt that I want to give. मैंने ये नहीं सोचा कि मैंने ट्रेनिंग लिया है कि नहीं लिया है, इतना वॉल्यूमनेस बुक्स था, ठीक है। एक नॉर्मल प्लान ऑफ एक्शन बनाया एंड उस पर पूरा वर्क किया। हम लोग अपने आप को एकदम पूरा रिजिड कर लेते कि भाई आज नहीं हुआ तो अपने आप को बेल्ट से मारेंगे, इस टाइप का प्लानिंग हम लोग करते हैं। वैसे नहीं वर्क करता है थिंग्स, थोड़ा सा हल्का सा लिबरल बनना पड़ता है। हो सकता है कभी आपका मन नहीं करेगा तो आप लोग छोड़ दीजिए ना, उस दिन मत पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है।
अगर आपके पास आधा घंटा भी टाइम है ना, आप पढ़िए, अपना पॉडकास्ट बना लीजिए, उसको सुनिए। मान लीजिए आपको कोई कॉन्सेप्ट है जो आपको रिवाइज करना है, आप पढ़ रहे हैं तो उसका पॉडकास्ट बना लीजिए, अपना खुद से लिखा हुआ नोट्स बनाइए, वो आपको काम लगेगा एग्जाम के पहले। ओपन बुक एग्जाम में हो सकता है आपको रेफर करने का ही दरकार पड़ जाए। आपके पास सारे के सारे रिसोर्सेस हैं, आपको सारे के सारे रिसोर्सेस दे रखे हैं, उसको यूज कैसे करना है आपके ऊपर में। एंड ट्रस्ट मी, अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि बहुत डिफिकल्ट कोर्स है तो इजी करके जिंदगी में कुछ उखाड़ नहीं लोगे, ठीक है। कोर्स तो डिफिकल्ट है, no doubt it is a difficult course. You need to give 13 papers. किसी का एक हुआ है, किसी का दो हुआ है, किसी का तीन हुआ है। You need to give 13 papers in total and it will not be a easy journey, ठीक है। Then only it has some value, then only it is having some value, ठीक है। Every now and then if you look for motivation then you should leave the course immediately, take the refund and go. There is nothing as such called as motivation. If you need every hour the motivation, हमको अच्छा नहीं लग रहा है, हमको पढ़ के अच्छा नहीं लग रहा है, it is, it is not the way. आप अपने आप से इस कोर्स में आए हैं, the content is great to study and तुम लोग को अपने मन से पढ़ना चाहिए कि यार मेरे को ये चीज करना है। तुम लोग को क्यों मैं बोलूंगा बार बार, पेरेंट्स बोलेंगे बार बार। It is not only your success, your parents are putting in lot of hard work, money, सब कुछ दे रहे हैं। मैं जब पढ़ता था मेरे को मेरा फाइनेंसेस भी देखना पड़ता था, मेरे को मेरा ऑफिस भी जाना पड़ता था, मेरा कॉलेज भी था, उसके साथ मैंने मैनेज किया है, क्योंकि मेरे को पता था अगर मैं हर रोज कंसिस्टेंटली 3 से 4 घंटा पढ़ रहा हूं, मैं थोड़ा ज्यादा लंबा टाइम पढ़ता था, फॉर एग्जाम्पल 4 महीना है, आज जैसे मान लो मैंने एग्जाम दे लिया, उसके 1 महीना 1.5 महीना जनरली लोग ब्रेक लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल अप्रैल में एग्जाम था तो मान लो मई मंथ चला गया, अब तो जून आ गया, अब तो जून आ गया, now is the time you should focus to study. And जो लोग हम लोग को रिसेंटली ज्वाइन किए, don't think कि लोग आगे हैं, लोग आगे पीछे नहीं होते हैं। I have students जो लोग सीए हैं वो लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं, जो लोग मान लो एज 40 के हैं वो लोग अभी स्टार्ट करते हैं, एलआईसी के ब्रांच मैनेजर्स लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं, तुम लोग तो फिर भी बहुत छोटे हो। तो पढ़ाई का कोई एज नहीं है एंड मतलब pass and fail these things will continue. एक लॉन्ग टर्म गोल लेके माइंड में चलो and don't always seek for that YouTube motivational videos. कोई मोटिवेशन नहीं चाहिए, you should follow. मैंने, मैंने, मैं भी जब पढ़ता था मेरे को लगता था यार आ, कि मतलब एक मोटिवेशनल वीडियो देखूंगा तो वो आता था, बट वो चीज नहीं था, वो डिसिप्लिन से आया है। अगर ये काम को इस समय करना है तो करना ही है। आज मैंने तो आप लोग को रिकॉर्डिंग्स दे दिया, मैं फिर लाइव क्लास क्यों ले रहा हूँ? What is, what is the incentive? एक डिसिप्लिन रूटीन में जाने से हर चीज बेटर होता है। आपको पता है कि आपको इतना अपने हर समय प्रोकास्टिनेट करते हैं। जैसे मान लो हम लोग अपना पास देखेंगे एक हफ्ता में, मान लो हम लोग 2 ही चैप्टर कवर किए, लेकिन अपने नेक्स्ट हफ्ता का जो टारगेट बनाएंगे वो ऐसा बनाएंगे कि इस हफ्ता में तो हम 6 चैप्टर कर डालेगा। ऐसे नहीं होता है। Make realistic targets. Realistic target मतलब अभी मान लो अगर कोई बच्चा स्टार्ट कर रहा है तो उसको ये टारगेट बनाना चाहिए कि कैसे हम पहला तो पढ़ने बैठे, कैसे तो पहले हम पढ़ने बैठे कि एक दिन में मेरा 3 लेक्चर हो, एक दिन में मेरा 4 लेक्चर हो, ठीक है, तो इस तरीके से काम को करना है अपने को। तो मान लो पहला बात तो तुम लोग जब एक सिटिंग करते हो तो पंद्रह मिनट बीस मिनट है तो एक सिटिंग वैसे नहीं होता है, माने एक सिटिंग मिनिमम दो घंटे का होना चाहिए। अगर मान लो नहीं भी मन कर रहा है ना तो एक जगह पे बैठे रहो, उठो मत वहां से, उठो मत वहां से जब तक तुम्हारा मतलब दो घंटा नहीं हो जाए। तो पहले तो एक जगह पे बैठना सीखो दो घंटा। आप लोग का नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशंस को ऑफ कर दीजिए। जब आपका मन चाहेगा तभी आप फोन खोलेंगे तो आपको दिखाएगा। मेरे फोन में नोटिफिकेशन सब ऑफ है, सारा नोटि मैं जब चाहता हूं तब मेरे को लाइक डिस्प्ले करता है, मैं जब व्हाट्सएप खोलना चाहता हूं तब मेरे को वो चीज दिखता है। ठीक है, थोड़ा बहुत अभी हम लोग सब घर में है तो एक बोर्डम आ गया हम लोग सबके मन में, तो like you can little bit आप मॉर्निंग में या फिर इवनिंग में जब आपको टाइम मिले आप आधा एक घंटा थोड़ा बहुत एक्सरसाइज पे दीजिए, थोड़ा फिजिकल एक्टिविटी रहेगा तो क्या आपका माइंड थोड़ा फ्रेश रहेगा, जो भी दिन का पूरा फ्रस्ट्रेशन एंड ऑल है वो सब बहुत बहुत बेटर फील होता है। ठीक है, दस मिनट मेडिटेशन ही हो गया, लाइक पंद्रह मिनट, आधा घंटा, जितना सबका लाइक वो है, that also helps. अगर मान लो तुम लोग के मन में कोई एक फीलिंग है कि मान लो मेरे को तो भाई गिटार बजाना है या फिर मेरे को तो डांस करना अच्छा लगता है, मेरे को तो गाना अच्छा लगता है, do that ना, do that for thirty minutes one hour, take your time and do that. पूरा दिन पढ़ने से भी कुछ नहीं होता है। अगर मान लो तुम लोग ये सोच रहे हो कि तुम लोग दो दिन अच्छे से पढ़ेगा, तीन दिन अच्छे से पढ़ेगा, ultimately it will average out. अपना पास्ट खोल के देख लो, अपना पास्ट खोल के देख लो, ultimately it will average out. कभी ना कभी तो तुम्हारे मन से बाहर आएगा ही आएगा और तुम लोग उस दिन कुछ नहीं पढ़ाई करोगे। तो being consistent is very important. सबसे पहला चीज being consistent is very important कि एकदम धीरे धीरे करके करना है। एंड सिलेबस को हड़बड़ी में खत्म करने का ट्राई ही मत करो कि भाई मेरे को आज तो छह वीडियो देखना ही है, तीन बोला है, चार बोला है, तीन से चार देखो, बाकी टाइम मिल रहा है तो अपना जो काम करना है करो। उस दिन का काम हो गया मतलब ठीक है, that's done for the day. Next day फिर से पढ़ने का मन करेगा। अगर एक ही दिन में सात आठ नौ दस वीडियो देख लोगे तो उस तरीके से नहीं होता है। आधा घंटा एक घंटा अपने लिए निकालो, तुमको उसमें जो करना है तुम करो। You want to dance, you want to sing, you want to follow your hobby, passion. This is how. मेरा फ्रेंड है, he got all India rank one in CA. उसने Actuaries में दो बार ऑल इंडिया रैंक वन लाया, उसने सीए इंटर में रैंक लाया। He is working as an investment banker, still he managed to play his guitar every day during his CA final preparation days. मेरे से नहीं हो पाता था, मैं, मैं मेरे को मेरे को थोड़ा डर लगता था, मेरे से नहीं हो पाता, but he manage and that is why he got a rank. वो डेली पढ़ता था, वो डेली पढ़ता था। ही ही लाइक मैं तुम लोग को एक शेयर करता हूं, सोचो किस तरीके से ये लोग मैनेज करते हैं। उसका ऑफिस होता था, वो घर से दूर रहता था, सारा काम अभी तुम लोग का सारा काम तुम लोग का मम्मी पापा तुम लोग को करके देता है, तुम लोग को नहीं बोलता कपड़ा धो, बर्तन मांजो, ऐसा कभी नहीं बोलता है। सारा काम he used to do by his hands, okay. But उसका एक शेड्यूल था, जैसे मेरा भी एक शेड्यूल था कि हाँ भाई चार वो चार से लेके बारह बजे तक पढ़ना है, आठ घंटा पढ़ना है, साढ़े तीन घंटा पढ़ूंगा, बीच में एक घंटे का ब्रेक, फिर साढ़े तीन घंटा पढ़ूंगा। इस तरीके से आप लोग को डेली एक रूटीन बनाना पड़ेगा।
When college days, morning में मेरा कॉलेज होता था, उसके बाद मैं थोड़ा पढ़ाता था, ऑफिस जाता था, रात को मेरे को पता था मेरे को नौ से बारह पढ़ना है, नौ से एक पढ़ना है तो पढ़ना है। ये जो फाइव इयर्स है, आप लोग अगर इसको जितने अच्छे तरीके से दोगे, आप लोग को उसका उतना ही अच्छा इनपुट मिलेगा, आउटपुट मिलेगा पांच साल बाद। कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, नाम के आगे एक डिग्री रहेगा, ठीक है। आज मैं इतना जो मैं, मेरे को पता है, अगर मान लो मेरा टीचिंग वर्क नहीं करता, मेरा बिजनेस वर्क नहीं करता, मेरे पास एक डिग्री है आज के दिन पे और एक और मेरे को मिल जाएगा इस साल में। I have a very strong backup. तो मैं जो भी काम करता हूँ एक अलग सा कॉन्फिडेंस से करता हूँ कि हाँ मेरे को पता है अगर कुछ भी नहीं होगा मेरे को दस लाख रुपए का नौकरी मिल जाएगा। तो तुम लोग को भी, तुम लोग को भी मतलब कोई टाइप का लाइफ में टेंशन नहीं रहेगा। खुद का पैसा जब कमा के उड़ाएगा ना, उसका मजा ही कुछ और होता है। Think about the larger goal. तीन साल चार साल के बाद में क्या लाइफ होगा तुम लोग को आइडिया नहीं है। मतलब अभी तो तुम लोग को मतलब पांच सौ रुपए का कोई खर्चा करना है, मम्मी पापा, उस समय का तुम लोग का लाइफ ही कुछ और होगा, कोई पूछने वाला नहीं होगा। तो बोले, ए, मतलब this should be the thing, कमाया हुआ पैसा है ना। तो ये सब के बारे में तुम लोग लार्जर गोल के बारे में जब तक नहीं सोचेगा ना कि तुम लोग को कहाँ शॉर्ट टर्म गोल क्या है, पेपर क्लियर हो जाए, हे भगवान पेपर क्लियर हो जाए, ऐसे नहीं होता है। तुम लोग को सोचना पड़ेगा दो साल बाद, तीन साल बाद, पांच साल बाद कहाँ पहुंचना है। ये आगे पीछे वाला जो चीज है ना, ये सब स्कूल तक अच्छा था, ए भाई वो मेरे से आगे निकल गया, वो तो ये कर रहा है, ये सब स्कूल तक अच्छा लगता था। अब तुम लोग देखोगे मतलब धीरे धीरे, अभी तो तुम्हारे फ्रेंड्स बनेंगे, अभी तो तुम लोग कॉलेज लाइफ में हो, एंटर कर रहे हो, धीरे धीरे तुम लोग को ये चीज रियलाइज हो जाएगा कि सब लोग अपने लाइफ में बहुत अच्छा करते हैं। एक सर्टेन पॉइंट के बाद में सब लोग 99.99% people are like, uh, struggling for their career. मैंने पॉइंट जीरो वन है जिसका बाप के पास बहुत रुपया है, ठीक है, मतलब या फिर उसको कुछ करना नहीं है तो अलग बात है, ठीक है, but 99.99% people are very much like focused about their career. अरे भाई तुम तो अभी आया है, तुम तो अभी आया है, पुष्य मिस्त्री को बोल रहा हूं, पुष्य मिस्त्री को बोल रहा हूं, तुम तो अभी आया है, तुमसे सोचो दो महीना पहले लोग ज्वाइन कर लिए, अब उससे भी दो महीना पहले कोई, तो इसका कोई एंडिंग नहीं है। बट ये देखो खत्म कितने लोग कर रहे हैं, बहुत कम, कंसिस्टेंट रह के खत्म कितने लोग कर रहे हैं, ठीक है। शिवांगी मैम है, उनका भाई he is from Xavier's eco, एक बार दिया कैट नहीं हुआ, उसको टॉप फाइव में मिल रहा था, लाइक I am, uh, Indore में, लाइक छह या फिर सात नंबर में, वो नहीं गया। सोचो सिक्स या फिर सेवन नंबर में आया, वो नहीं गया, उसको पता है वो क्या डिजर्व करता है लाइफ में। अब की बार वो I am Ahmedabad जा रहा है। तो अब तुम लोग तो, अब तुम लोग के हिसाब से जाएं तो तुम लोग क्या सोचोगे, यार एक साल पूरा वेस्ट कर दिया, एक साल पूरा वेस्ट कर दिया। ऐसे नहीं होता, वेस्ट नहीं होता है, he knows what he deserves. तो if, if in life you are getting some kind of failure और अ सेटबैक, सो वैसा नहीं होता है ना, हर चीज तुम्हारे हिसाब से चले, it is not important.
अब जैसे विधि मेरे को फोन की बोली भैया मेरे को लोन शेड्यूल समझ में नहीं आ रहा है, हमको बहुत टेंशन हो रहा है। टेंशन लेने का कोई बात ही नहीं है, टेंशन लेने का कोई बात नहीं है। तुमने वीडियो स्किप किए बोल के तुमको प्रॉब्लम हो रहा है। तुम लोग कोई भी वीडियो को स्किप मत करो, लाइन से सारा वीडियोस को देखना है, ठीक है। तुम लोग तुम्हारे सामने हर चीज है, तुम्हारा बेस जितना स्ट्रांग बनेगा तुमको आगे बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अब जैसे सी टी फाइव है, कंटिजेंसीज मैं स्टार्ट करूंगा इस वीक के नहीं, इस वीक के बाद से स्टार्ट करूंगा, ठीक है। इस वीक के बाद से जब स्टार्ट करूंगा, शुरू का दस क्लास इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसमें हम लोग पूरा फाउंडेशंस बिल्डअप करेंगे, लाइक चैप्टर्स फिफ्टीन टू एटीन हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे डिटेल में, वो हंड्रेड परसेंट लाइव कराऊंगा, क्योंकि मेरे को पता है उसके बाद किसी को कोई प्रॉब्लम होगा ही नहीं। अगर वो शुरू का दस क्लास कोई कर लेगा तो उसको कोई प्रॉब्लम ही नहीं होगा आगे। सेम गोज विद Excel, ये सब चीज Excel है या फिर मान लो Excel जैसा चीज है। अब जो वर्किंग है, लाइक uh, मैं तुमको रैंक वन का कितना सारा एग्जांपल दे दिया। वृंदा जो लास्ट टाइम लाई थी वो पहले फेल हुई हुई है, वो फिर से आई, उसका रैंक आ गया। मेघना, मेघना का C T five C T four double rank था उसका, एक टर्म में दो टर्म में, मैंने दोनों पेपर में रैंक वन। फिर नेक्स्ट टाइम क्या हुआ, वो तुम्हारा सी टी एट थी, वो उसमें फेल हो गई। क्या हुआ, ठीक है कोई बात नहीं, उसको उसको ये चीज पता है ना कि उसका ऑफिस का प्रेशर था, वो थिंग्स को मैनेज नहीं कर पाए, नया नया जॉब था तो उतना कुछ मतलब रिक्वेस्ट भी नहीं कर सकते ऑफ के लिए। Again she got eighty five which is till now the highest in CM2। तो ये चीज से तुम लोग को मतलब ऐसा नहीं है, मान लो कोई दिन अगर पढ़ाई नहीं हुआ तो उसको लेके क्रिप करना कि भाई आज तुम ये टाइम वेस्ट कर दिया, ऐसा नहीं होता है। अभी भी बहुत टाइम बाकी है। अगर किसी के मन में हिडन डिजायर है कि मेरे को रैंक लाना है, फिर मेरे को अच्छा नंबर लाना है, अभी से भी स्टार्ट करोगे ना तो भी रैंक आ सकता है, आज से भी स्टार्ट करोगे तो इतना टाइम है, साढ़े तीन महीना टाइम बहुत होता है। Eventually you will realise this, जब तुम लोग का दो तीन पेपर हो जाएगा उसके बाद तुम लोग को चीज समझ में आएगा कि टाइम साढ़े तीन महीना बहुत होता है एक पेपर के लिए। लोग इसमें दो दो पेपर देते हैं, जॉब के साथ देते हैं, ठीक है। तो अभी तुम लोग जस्ट स्टार्ट कर रहे हो, ठीक है, तो just try to be consistent, okay. And अगर कोई भी तुम लोग को लग रहा है पढ़ने के टाइम में प्रॉब्लम आ रहा है तो प्लीज तुम लोग मेरे को अभी बोलो। You can, you all can raise hand and you all can ask the query. Don't think कि तुम लोग को लाइक like, uh, कोई क्या जज करेगा, जस्ट आस्क कि तुम लोग को क्या प्रॉब्लम हो रहा है when you are studying CM1। Just ask your query, I am open for doubts. Yes Kashish,
Sir हम जब वीडियोस देखते हैं, आपका जो वीडियोस दिया गया है वो वीडियोस देखने के बाद उसमें डाउट्स आते हैं मुझे, and at that point of time वो डाउट क्लियर तो नहीं हो पाता है, मतलब थोड़ा टाइम लगता है उस डाउट को क्लियर होने में, दैट आई अंडरस्टैंड. तो उसके बाद जब फिर मैं नेक्स्ट टॉपिक पढ़ती हूँ तो वो तो रिलेटेड होता है ना फर्स्ट टॉपिक से, तो मुझे नहीं समझ आ रहा होता है, लाइक मुझे फिर उसके बाद फिर मुझे डर लगने लगता है कि I am not able to understand whether it's like will it be fine.
देखो जो, जो टाइम का जो आप बात बोल रहे हैं इसको अपने इस तरीके से ब्रेकअप करते हैं। सबसे पहला चीज, I request all of you, जो लोग का भी मान लो जो लोग सिलेबस में हल्का आगे हैं, ग्रुप में अगर कोई भी डाउट पोस्ट करता है, you all should help, you all should help the candidate जो लोग मान लो वीक, ऐसा मत है टाइम वैल्यू ऑफ मनी का डाउट पूछ रहे थे मेरा हो गया है, ऐसे नहीं, this should not be the attitude ना, तुमको हेल्प करना है। अगर मान लो कोई मेरे से वो चीज पूछता होगा तो हम तो पांच छह साल से एक ही चीज पढ़ाते जा रहे हैं, ऐसा नहीं होता ना, हम कितना पेशेंटली उसका आंसर करते हैं। उसके बाद ना अगर तुम लोग देखोगे कशिश और वत्सल जो लोग बोल रहे हैं, every other day there is a live class. हाँ ये चीज मैं समझता हूँ, हो सकता है टॉपिक हल्का डिफरेंट हो, so for this what I can do is, मैं शुरू का जो दस से पंद्रह मिनट है क्लास का, या फिर मान लो क्लास खत्म होने के बाद का जो दस से पंद्रह मिनट है वो मैं जनरल डाउट्स के लिए रख सकता हूं। उसमें क्या जो स्टूडेंट लोग को भी कोई भी टाइप का प्रॉब्लम हो रहा है कोई भी पोर्शन ऑफ सिलेबस में, वो मैं उस डाउट क्लास में करा सकता हूँ। This is the thing that we can do, या तो क्लास के स्टार्टिंग में या फिर क्लास के एंड में पंद्रह मिनट से आधा घंटा डेली में, डेली बेसिस में जो भी स्पेसिफिक स्पेसिफिक जगह में लोगों को डाउट हो रहा है, they can stay back and they can ask the doubts. This is what we used to do when used to do maths class, and उसी तरीके से हम लोग इसको करेंगे, ठीक है। यस, नेक्स्ट शिवम बोलो। हाँ
सर ये हम जब सम्स करते हैं तो मेरा कैलकुलेशन बहुत मिस्टेक्स होता है, मीन सिली सिली एकदम मिस्टेक्स होता है। अब फिर वापस से करने का मन नहीं करता है कि अब अब लगता है हो गया है, तो फिर ऐसा होता है। Then
देखो क्या सम्स का अगर हम लोग बात बोले, मान लो एवरेज में पचास सम्स है अगर एक बुकलेट में, ठीक है, तो अगर मान लो एक बुकलेट में तुम्हारा पचास सम है, पच्चीस तो पूरा पूरा बनना चाहिए, और जो लंबा लंबा सम्स है वो सब पूरा पूरा बनना चाहिए। तुम लोग थोड़ा बहुत का इक्वेशंस देख के आंसर मैच करा सकते हैं, that is fine, no problem. But मान लो किसी में भी अगर नया टाइप का एडजस्टमेंट है तो उसको तो पूरा अच्छे तरीके से बनाना ही है। अब एकदम सम देख के ही समझ में आ रहा है कि यार पूरा सेम टाइप का है, उसका इक्वेशन बना के तुम लोग आंसर्स को एग्जामिनर रिपोर्ट से मैच करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कैलकुलेशन मिस्टेक जो हो रहा है उसके लिए मैं एक चीज तुम लोग को रेकमेंड कर सकता हूं। जैसे क्या करो, जो CM1 का क्लास कॉपी है उसके पीछे में मिस्टेक्स बोल के एक हेडिंग बनाओ। फॉर एग्जाम्पल मैंने A M A M nine तुम लोग अभी समझेगा नहीं। फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरे को आई ट्वेल्व लेना था लेकिन मैंने डी ट्वेल्व ले लिया, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मेरे को आई ट्वेल्व लेना था, मैंने डी ट्वेल्व ले लिया, फिर मान लो मेरे को ए लेना था, मैंने ए डी ले लिया। We should write down that mistake there कि क्या हुआ है। फॉर एग्जाम्पल मैं ये सम कर रहा था या फिर मैं, मैं ये सम कर रही थी, मेरे को आई ट्वेल्व लेना था, मैंने डी ट्वेल्व ले लिया। इसको बस खाली लिख लो, ठीक है। By the time you reach your examinations क्या होगा, तुम्हारे पास में ऐसे दो सौ से तीन सौ पॉइंट्स रहेंगे कि भाई मेरे को ए लेना था, मैंने ए ड्यू ले लिया। Just write down in full sentences, Hindi में या फिर इंग्लिश में या फिर जो भी तुम्हारा लैंग्वेज है जिसमें तुम कंफर्टेबल हो, उसको एग्जाम के एक हफ्ता पहले बस खाली बार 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 पढ़ो, तो वो सब मिस्टेक्स तो तुम्हारा कभी जिंदगी में और नहीं होगा। ट्राई करके देख लेना।
This system we used to follow for taxation, same like उसमें क्या होता था, बहुत माइन्यूट डिटेल्स थे, प्रोविजंस थे, तो मैं तो यही फॉलो करता था कि मान लो कोई भी अगर मिस्टेक हो रहा है तो मैं उसको एक जगह पे लिख लेता था, and ultimately I landed up with around 300 350 points before the exam. और एग्जाम डे वाले दिन मैं बस खाली, तुम लोग के पास तो काफी टाइम रहता है, बट हम लोग के पास उतना टाइम नहीं था एग्जाम के पहले, तो एक दिन का टाइम मिलता है, तो तुम लोग क्या कर सकते हो, पूरा वो जो वीक है तुम लोग उसमें पूरा प्रॉपरली लिख सकते, पढ़ सकते हो उसको बार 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 कि भाई मेरा ये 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 मिस्टेक्स हुआ है, तो वो सब मिस्टेक तुमसे एग्जाम में कभी कम, कम कमिट नहीं होगा, ठीक है। तो ये चीज अपने कर सकते हैं। तो यस बुदिशा,
अ, सर जैसे हम अपनी स्पेस पे चल रहे होते हैं, जैसे हम आगे चल रहे हैं सर, आपके साथ चल रहे हैं सर, लेकिन ग्रुप में कोई जैसे क्वेश्चन पोस्ट करता है तो when we see the question तो कई बार होता है कि वो पुराना टॉपिक हमें याद नहीं रहता। जैसे पेमेंट स्ट्रीम का भी करंटली ग्रुप में किसी ने दो तीन बार क्वेश्चन पुट किया था, तो वो पेमेंट स्ट्रीम का ऐसा लगा था कि क्वेश्चन हमसे सॉल्व नहीं हो रहा था, हम फिर वापस पीछे जाके पहले वो करें या फिर आगे अपनी स्पीड से बढ़ें, क्योंकि सर अगर हम पीछे वाला पढ़ते हैं।
नहीं हाँ डेफिनेटली मेरा, मेरा सिर्फ एक ही थिंकिंग है कि भाई क्लास कॉपी तो तुम लोग को बहुत अच्छे तरीके से आना ही चाहिए। तो मान लो जब भी, भी पढ़ने बैठ रहे हो, माने अगर मान लो 2 घंटे का भी टाइम है तो आधा घंटा रिवीजन को दीजिए। मैं तुम लोग से एक और स्ट्रेटेजी शेयर करता हूँ मेरे फ्रेंड का। मैंने हम लोग कॉलेज में साथ में थे, मेरा कभी भी रैंक नहीं आया because मैं कभी उसका पैटर्न को फॉलो नहीं करता आता था, लेकिन हाँ मैंने देखा है उसको पढ़ते हुए। फॉर एग्जाम्पल CT4 है, ठीक है, एक एवरेज स्टूडेंट का माइंडसेट क्या रहता है कि भाई मेरे को सिलेबस एकदम अच्छे से पहले खत्म करना है। वो क्या करता था पता है, मान लो वो रात भर घर से चैप्टर नंबर 3 पढ़ के आया, ठीक है, कॉलेज में टीचर्स पढ़ा रहे हैं, ठीक है चलो कोई बात नहीं है, वो अपना CT4 का नोटबुक खुलता था और उसको पूरा 4 घंटा पढ़ता था बस। मान लो 20 पेज पढ़ा, रात में 20 पेज पढ़ के आया है, उसको पता है कि उसको बहुत अच्छे तरीके से आता है, वही 20 पेज को घुमाते रहता था, घुमाते रहता था, घुमाते रहता था, घुमाते रहता था, तो उसका रैंक 1 आया था सिटी फोर। इतना स्ट्रांग हो गया था उसका वो। एंड मेन पॉइंट वो नहीं था कि वो रात में पढ़ के आ रहा है, मेन पॉइंट ये था कि वो कंसिस्टेंटली कॉलेज में 2.5 महीना डेली 4 घंटा, मतलब 6 से 4 उसको पूरा रटा है। मैंने रटा इन द सेंस समझा तो है ही और उसको पूरे अच्छे तरीके से पढ़ा है। तो दिस वाज द प्लान, ठीक है, एंड सेल्फ में पढ़ा है, ठीक है, सेल्फ में मतलब किस तरीके से अपना पूरा नोट्स बनाया। You know when I use to solve, for example ये जो IFoA के रिवीजन नोट्स है या फिर मान लो मटेरियल है, तुम लोग को देखो कैसा लगता है, मान लो हम तो तुम लोग को समझा दिया कोई चीज, अब मेरे बारे में सोचो, मेरे को लगता था भाई ये क्या लिखा है, मेरे को समझ में नहीं आता था, फिर भी मैं सारा स्टेप्स उसका कॉपी करता था।
एज इट इज पूरा मेरा उसका सारा स्टेप्स को मैं पूरा प्रॉपरली बनाता था, एंड तक देख देख के ही उतारता था, लेकिन उतारता था। धीरे धीरे मेरे को समझ में आने लगा। CT5 का मैं आपको लोग को बताता हूँ, ठीक है। CT5 जो कंटिजेंसी अपने स्टार्ट करेंगे, जो चीज तुम लोग 12 घंटा में करते हो ना, उस चीज को मैंने 2 महीना दिया है, 2 महीना। चैप्टर 1 पढ़ा, कुछ भी नहीं समझ में आया, ठीक है। अभी तुम लोग शायद देखोगे, आ, हम लोग कभी भी जब CT5 स्टार्ट करेंगे तो हम लोग लाइक स्टार्ट करते हैं प्रोबेबिलिटी से, ठीक है, प्रोबेबिलिटी से, एंड वी कैलकुलेट, आ, जीने का प्रोबेबिलिटी, मरने का प्रोबेबिलिटी, ठीक है। लेकिन जो मटेरियल है उसमें वो लोग सीधा स्टार्ट किए हैं एन्युटी और एश्योरेंस फंक्शन से, बट उसको समझने के लिए आपको वो सब आना चाहिए। तो the material is a bit unstructured, but आज मेरे को थोड़ी पता रहेगा ये चीज, मैं, मैं, मैं तो कोई ट्रेनिंग नहीं लिया, मेरे को कैसे समझ में आएगा कि भाई पहले वो पढ़ना है फिर ये पढ़ना है। पहले चैप्टर 1 पढ़ा, नहीं समझ में आया, फिर चैप्टर 1 पढ़ा के फिर 2 पढ़ा, फिर 1 2 3 पढ़ा, इस तरीके से मैंने पढ़ा है उसको। तो अगर मान लो तुम लोग के पास कॉपी है तो उस कॉपी को जितना बार रिवीजन करोगे उतना बार तुम लोग को बेटर क्लैरिटी आएगा। You can do revision sums. मान लो अगर कोई कंपाइलर बना रहे हो तो उसमें 10 क्वेश्चन मत करो। मान लो कभी भी कोई सम करने बैठते हो तो पहले उस 10 में से 2 क्वेश्चन बना लिया। तो you need to be in practice, you need to be in practice and it will take time, it will take time, this is for sure. तुम लोग को टाइम डिवोट करना पड़ेगा। मेरे हिसाब से अगर तुम लोग मेरा पूछोगे तो इस स्टेज में आके, मतलब आने वाला नेक्स्ट 5 इयर्स, मतलब अभी इतना रिसोर्सेज है ना तुम लोग के लिए, तो मैं बोल रहा हूं ऐसा कोई पेपर नहीं रहेगा जिसके लिए कोचिंग अवेलेबल नहीं रहेगा। मतलब करेंटली हम लोग 9 के लिए तो ऑफर कर रहे हैं आउट ऑफ 13, एंड 2 और मैंने दिया है, मतलब 11। सिर्फ लास्ट का जो 2 पेपर है ना उसके लिए ऐसा रहेगा कि वो स्पेशलाइजेशन रहता है, लाइफ में करना है, इन्वेस्टमेंट में करना है, रिस्क में करना है, पेंशन में करना है, तो कोई ऐसा पेपर नहीं लेगा जिसके लिए तुम लोग को रिसोर्स नहीं मिलेगा। You need to just consistently study, ठीक है। मान लो 7 से 8 घंटा, 7 to 8 hours should be the average study schedule तुम लोग के लिए। That is what is we considered as average. Average तुम लोग देखो एस्पिरेंट समझ में आएगा। साल में एक बार एग्जाम होता है, मेरे को आइडिया नहीं होता यूपीएससी के बारे में, साल में एक बार एग्जाम होता है, उस बेचारे का 4 साल से नहीं हो रहा था, लाइफ फिनिश्ड। तुम लोग का एटलीस्ट इसमें ऐसा तो नहीं है। सीए में सोचो ग्रुप होता है, 4 पेपर का एक ग्रुप, अपने घर में पूछ लो भैया दीदी से, कोई तो कर ही रहा होगा। तो मान लो अगर मान लो किसी बच्चे का टैक्स कमजोर है तो वो पूरा ग्रुप फिर से रिपीट करता है, वो पूरा ग्रुप फिर से रिपीट करता है, मतलब चारों पेपर फिर से पढ़ना पड़ता है। And they are so smart. ऐसा ऐसा मेरा आया, मेरा आया भाई, मेरे को कितना दिया था 199, 200 वाज द पास, और मैं ऑडिट में फेल था, खाली ऑडिट में मैं फेल था। तो अगर मैं ऑडिट में मेरा 40 आ जाता, 37 आया था, 40 आता, मैं पास हो जाता, पूरा ग्रुप पास हो जाता, दोबारा रिपीट करना पड़ा। तो ऐसा तुम लोग के संग में नहीं है। मान लो जो पेपर पढ़ा नहीं क्लियर हुआ, खाली वही देना है। ऐसा नहीं कि बोलेगा कि भाई तुम CT5 अगर माने तुम अगर मान लो CM2 फेल करता तो तुमको CM1 भी दोबारा देना पड़ेगा। सोच के देखो the mental pressure and the burden.
तो वैसा कुछ भी नहीं है, जो पेपर पढ़ रहे हो खाली उसी को देना है। तो यू आर ब्लेस्ड, कुछ पढ़ने का, मैंने सच बताऊं तो तुम लोग को इतना ईज मिला हुआ है ना तो कि तुम लोग को उसका रियलाइजेशन नहीं है कि मतलब हर दिन तुम लोग लगता है दो घंटा पढ़ ली तो पता नहीं कितना पढ़ लिए, ऐसा नहीं होता है। तो there there comes a time, मतलब अभी वो टाइम है जून जुलाई अगस्त, फिर उसके बाद क्या है, एंजॉयमेंट कब करना है, that is also important. करो enjoyment, that is not a problem, but अभी is is not a time. September mid में एग्जाम खत्म होता है, उसके दो महीना आराम से जो करना है करो। हाँ थोड़ा बहुत दिन में एक दो घंटा पढ़ लिया, that is something different, but उस समय that is the enjoyment time. तुम लोग को सारा मस्ती सब एग्जाम के पहले ही याद आता है। अभी अरे अभी तो पूरा टाइम घर पे है, अभी क्या एंजॉयमेंट करेगा घर पे, क्या एंजॉयमेंट करेगा पूरे दिन घर पे, बाहर निकलेगा तब ना करेगा। तो एटलीस्ट मान लो पंद्रह दिन है बाहर निकलने तक, तो पंद्रह दिन तो अच्छे से पढ़ो, फिर दो दिन का ब्रेक ले लेना। तो इस तरीके से करना है अपने को, ऐसा नहीं कि पूरा दिन पढ़ते ही रहना है। अब अगर मान लो तुम लोग कोई मूवी देख रहा है, तुम लोग जब मान लो कोई मूवी देख रहे हैं तो उस समय तुम लोग के मन में चल रहा है भाई मेरा तो एनुइटी नहीं हुआ है, मेरे को तो एनुइटी करना है। फिर जब तुम एनुइटी कर रहा है तो तुमको लग रहा है भाई मेरे को तो वो पिक्चर देखना है, वो सीरीज देखना है। तो इस तरीके तो तुम लोग का माइंड ही जब स्टेबल नहीं है, मान लो जब ये कर रहे हो तो उसके बारे में सोच रहे हो, फिर जब मान लो जब पढ़ाई कर रहा है, बोला आज मेरा झगड़ा हो गया यार, अब एकदम अच्छा नहीं लग रहा है मेरे को तो यार, झगड़ा क्यों करती है वो मेरे साथ में इतना झगड़ा। तो फिर तुमको गर्लफ्रेंड के बारे में याद आ रहा है कि भाई अब हमको लगता है बात कर लेना चाहिए तो मेरे को ठीक से पढ़ाई हो जाएगा, एक बार एक बार अच्छे से बात कर ले, बस एक बार मैसेज आ जाए, बस thank you, सब कुछ सेटल हो जाए, सॉर्ट आउट हो जाए, बस ठीक है। तो इस तरीके से तो तुम कभी पहुंच ही नहीं पाएगा। आज अगर क्लास में हम ऐसा करें तो तुम लोग को क्लास समझ में आएगा? तुम लोग को दो मिनट में समझ में आ जाएगा कि सर का पढ़ाने का मन ही नहीं है, दो मिनट में पकड़ में आता है भाई, बच्चे लोग इतना स्मार्ट होते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, जब मान लो मेरे को पढ़ाना है, मेरे को पढ़ाना है, थोड़ा देर मन कर रहा है, ड्रिजी लग रहा है, आधा घंटा सो जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो you should be giving your hundred percent whenever you are doing anything. मान लो फिफ्टी परसेंट अभी एफर्ट डाला, चलो देखते हैं, देख के। बहुत बच्चे लोग को तो ये भी रहता है, तुम लोग का नहीं है क्योंकि तुम लोग तो एक ही इंस्टीट्यूट से परस्यू कर रहे हो। You know when we entered this course in two thousand fifteen, तब लोग पता है क्या करते थे, मान लो एक पेपर है, उसको इंडिया से भी रजिस्टर किया, यूके से भी रजिस्टर किया, दोनों जगह से रजिस्टर किया, बोलता है इंडिया का या फिर यूके का एक तो मॉक की तरह देंगे ताकि क्या दूसरे वाले में पढ़ने में एफर्ट आता है। This was the mentality, this was the mentality. The total mentality got changed when people saw कि हाँ भाई लोग दो दो पेपर दे रहे हैं, उन लोग का क्लियर भी हो रहा है, एंड आज के दिन पे सब लोग दो दो देते हैं। तुम लोग अभी CM1 दे रहे हो, सोचो कितना इंक्रीज हुआ है। तुम लोग का CM1 में CT1 भी है, CT5 भी है और Excel भी है। पहले लोग खाली CT1 देते थे तो भी फेल हो जाते थे छह छह महीना पढ़ के। पहले तो खाली एक एक पेपर था ना, मानो CT1 दिया छह महीना पढ़ के उसमें ही फेल हो गया। अब सोचो, अब लोग CM1 और CS1 दोनों दे रहे हैं। पांच साल पहले ऐसा कोई सोच भी नहीं सकता था कि भाई ऐसा भी हो सकता है।
तो 50-50% देके होल हाफ हार्टेडली देके चलो ट्राई करके देखते हैं, कोई पास नहीं हो सकता है। पूरा 100% दे के एकदम अच्छे से करके करोगे तो ही होगा। And whenever you are studying make sure कि तुम लोग का सब कुछ फोन वगैरह सब ऑफ है एकदम अच्छे तरीके से। That time no one should disturb you. कुछ भी हो जाए उस समय कोई डिस्टर्ब नहीं करना है, ठीक है। This this should be thing. ये सहेली बोलो, आवाज नहीं आ रहा।
अ, हेलो, आ रही है आवाज?
यस हम्म हाँ।
हाँ, एक्चुअली जब तुम सम बना रहे होते हैं तो कॉपी में तो बना लेते हैं, पर अभी मुझे पता चला कि एग्जाम हमको वर्ड में देना है।
हम्म हम्म हम्म
और टाइपिंग का कोई एक्सपीरियंस नहीं है क्योंकि अभी ट्वेल्थ में है और इसलिए इस चीज का डर रहता है कि हाँ ट्वेल्थ मतलब प्रमोशन मिल गया था।
हम्म हम्म ट्वेल्थ हो गया। हम्म हम्म
इस चीज का डर रहता है कि कैसे लैपटॉप में मतलब वर्ड में कैसे सम बनाएंगे कॉपी में।
कुछ नहीं है, वो हमारे वीडियोस बनाए हुए और जो लोग भी वर्ड अभी तक स्टार्ट नहीं किए हैं, हम लोग लाइव क्लास देंगे, हंड्रेड परसेंट लाइव क्लास देंगे एमएस वर्ड के लिए, ठीक है। तो हमारे पास रिकॉर्डिंग्स तो है, वो हमने ग्रुप में भेज दिए हैं, बट हम लोग हंड्रेड परसेंट लाइव क्लास देंगे कि कैसे टाइपिंग करना है। Not much of an issue. इसके लिए मैं क्लास में भी बोल चुका हूँ, तुम लोग सब मिल्खा सिंह वाला पिक्चर देखा है, पहले वो नंगा पैर दौड़ता था तो उसको उसमें कितना कंफर्टेबल लगता था। जब उसका गुरु जो है उसको बोलता था अब तुमको ये जूता पहन के दौड़ना है, तो क्या बोलता था, नहीं मेरे से तो नहीं होगा। तो उसका कोच उसको बोलता है, बोलता है आज जो तुमको प्रॉब्लम लग रहा है वो कल जाके तुम्हारा सबसे बड़ा ताकत बनेगा। अरे भाई जो तुम्हारे लिए है वो तो बाकी लोग के लिए भी है ना। अब लोग बोलेंगे, फॉर एग्जाम्पल बोलता हूँ, अगर मान लो कोई आर में कोडिंग है, हार्डकोर कोडिंग कर रहा है अपना जॉब में पिछला पांच साल से, लोग बोलेगा भैया वो तो देखिए इतना अच्छा आर करता है, तो भाई उसको टाइम कहाँ मिल रहा है पढ़ने का, ये तो देखो। Everything has its pockets of pluses and minuses, you need to understand this thing. अरे भाई आज तुम लोग, तुम लोग का जितना टाइम है पढ़ने का, उसके पास इतना टाइम है पढ़ने का नहीं है। तो ये चीज तुमको रियलाइज करना पड़ेगा कि भाई सबका अपना अपना चीज सेम नहीं होता है। अभी तुम लोग के पास जितना टाइम हो सकता है, एक साल के बाद ही तुम लोग को इतना टाइम नहीं है पढ़ने का। एक बार लॉकडाउन खुलने तो बस, फिर देखो आधा टाइम तो इधर तो गायब रहोगे, क्योंकि इतना दिन का जो फ्रस्ट्रेशन है निकलना पड़ेगा ना। चाहत शर्मा तो सबसे पहले निकलेगी, वो तो डेली, वो तो डेली Instagram में पोस्ट डाल रही है कि भाई I need to, तुम ही हो ना चाहत शर्मा, वो तो सबसे पहले मुंबई भागेगी चाहत शर्मा, अपना कॉलेज, उसको कॉलेज का याद आ रहा है इतना। हाँ वंश बोलो।
सर जैसे अभी अ, पीछे प्रोजेक्ट अप्रेजल का लाइव क्लास हुआ था, तो उसके बाद सम्स बनने चालू हो गए, कॉन्फिडेंस भी आ रहा है, तो अब वो डाउट रहता है कि अभी कंपाइलर पूरी बना दूं या फिर अ, जो वीडियो लेक्चर्स है वो सारे दे।
हम्म बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन है तेरा तो यार। मैंने इसका एक सोल्यूशन देंगे, वीडियो ऑन करके कंपाइलर बना, मतलब प्रोजेक्ट अप्रेजल का ही वीडियो ऑन कर ले, उसमें सम्स वाला और कंपाइलर बना, दोनों हो गया ना एक साथ, क्योंकि वीडियो में कंपाइलर का ही सम्स है तो तुम वैसे कर सकता है, ठीक है।
हाँ। हाँ। ठीक है।
वैसे कंपाइलर भी बना सकते हो, वीडियो भी देख सकते हो, ऐसे कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और कोई बोलो, शैली बोलो।
कितना हुआ है शैली का? शैली जाजोडिया
Yes, sir.
कितना हुआ है तुम्हारा?
Sir, sir, I'm doing bonds.
Bonds अभी कर रहे हो और पहले का सारा हुआ है?
हाँ सर, बट रिवीजन चाहिए।
कंपाइलर वन टू थ्री हुआ है, मतलब पहला तीन?
हाँ sir.
Okay, that's really good. Okay, और कोई? हाँ बोलो वत्सल बोलो।
सर जैसे कि अभी लाइव क्लास जो
आवाज नहीं आ रहा है।
हेलो
हाँ बोलो।
सर, जैसे कि अभी हम लोग का जो लाइव क्लास चल रहा है हम उससे थोड़ा सा पीछे हैं वीडियो Classes में, तो सर उसको मैनेज कैसे करें, क्योंकि हम अभी लोन।
हम्म हम्म कोई दिक्कत नहीं है। पाल अग्रवाल तो अभी दो दिन पहले ही ज्वाइन की है, वो जब कुछ नहीं बोल रही है तो तुम क्यों बोल रहे हो? वो तो दो दिन पहले ही ज्वाइन की है, वो तो अभी स्टार्ट करेगी वीडियो देखना। ये पुष्य मिस्त्री, ये देखो कितना छोटा सा बच्चा है, देख के तुमको इसको लग रहा है, देखो हंस रहा है ये, क्या दिक्कत हो गया? तो हम देखो मेरा एक पेस है, उससे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते हैं। तुम मेरे को पीछे नहीं कर सकते, तुमको अपना स्पीड बढ़ाना पड़ेगा, उसको बढ़ाने के लिए तुमको ज्यादा दिन पढ़ना पड़ेगा। अगर तुमको लग रहा है six hours is not enough तो तुम आठ घंटा पढ़ाई करो, आठ आवर्स इज not enough तो तुम दस घंटा पढ़ाई करो। मेरा एक स्टैंडर्ड पेस है, उस पेस को तुमको फॉलो करना पड़ेगा। अगर उससे नहीं हो, अब, अब, अब कैसे समझ में आएगा पारस दुआ को कैसे समझ में आएगा? अगर हम पारस से पूछते रहे कि पारस तुम्हारा ये चैप्टर हुआ है, पारस तो पारस हमको बोलेगा भैया आप दो दिन रुक जाइए, फिर हमको गोविंद बोलेगा, ऐसे नहीं होता ना। एक स्टैंडर्ड पेस है जो मैं अभी देखो पहले मैं डेली क्लास ले रहा था, अब एक दिन छोड़ के एक दिन ले रहा हूं। तो तुम भी अगर एक दिन छोड़ के एक दिन पढ़ रहा है तो दिक्कत है भाई, तुमको डेली पढ़ना पड़ेगा, छह से आठ घंटा डेली पढ़ना पड़ेगा। अगर हो सकता है थिंग्स तुमको थोड़ा धीरे धीरे समझ में आ रहा है, बट तुम अपना टाइम ड्यूरेशन बढ़ाओ। आज मान लो अगर हम जुलाई थर्ड वीक तक खत्म नहीं करते हैं तो मेरा बच्चा लोग खत्म नहीं करेगा जुलाई एंड तक, या फिर मान लो अगस्त फर्स्ट वीक, लोग को तो समझ में आना चाहिए ना कि कितना पेस में चलना चाहिए। तो ये, ये पेस को तुमको कैचअप करने के लिए अगर मान लो लग रहा है कि टाइम कम पड़ा है, पेस बढ़ाओ थोड़ा अपना। आज हिसाब से कहाँ प्रॉब्लम आ रहा है? आज अगर देखा जाए बॉन्ड का पचास क्वेश्चन है, अगर मान लेते पचास तो क्वेश्चन है, तो भी तो तीन दिन में बॉन्ड्स खत्म होना चाहिए वीडियो के साथ, एकदम मैक्सिमम मैं बोल रहा हूं। हाँ शौर्य बोलो।
सर मैंने सर स्कूल में साइंस लिया था एंड उसके बाद सर कॉलेज में भी सर मैं मैथ्स ऑनर्स करती हूँ, तो इतना कॉमर्स मतलब ओरिएंटेड टर्म्स के साथ सर मैं इतना फ्रेंडली नहीं हूँ।
हम्म हम्म
तो सर उसमें सर मैं क्या कर सकता हूँ सर? जैसे काफी सारे सर जैसे ऐसी चीजें आती है जैसे लोन स्केड्यूल में भी जो बहुत सारी टर्म्स है जो मैं पहली बार ही सुन रहा हूँ, तो सर उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ सर?
जैसे जैसे जैसे
तो जैसे एक क्वेश्चन आया था लोन प्रोसीड्स, तो सर मुझे बिल्कुल ही नहीं पता था कि लोन प्रोसीड्स मतलब कैसे करता है।
हम्म
फिर मैंने सर गूगल किया था, तो फिर थोड़ा सा देखा तो
follow, follow the same method ना, लोन देखो ये सब क्या है ना, जब मैं थोड़ा बहुत डाउट क्लास लूंगा, अगर तुम थोड़ा बहुत टर्मिनोलॉजीज मार्क करके रखोगे तो मेरे को दो मिनट नहीं लगेगा समझाने में सब।
मान लो तुम्हारे पास 20 टर्मिनोलॉजीज भी लिखा हुआ है तो पांच मिनट लगेगा सबको समझाने में कि क्या होता है वो सब।
ठीक है।
तो that is that is not a problem. और तुम थोड़ा बहुत तो गूगल करके भी देख सकते हो, तो उसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
यस सर, वही कर रहा हूँ। ठीक है सर, ओके।
ठीक है, ओके। हाँ, और कोई भाई बंधु जो कुछ बोलना चाहेगा? और कोई?
Excuse me, sir.
Yes.
Sir, last time when I gave CM1 in April, so that time I did not use equation editor क्योंकि हमें नहीं कहा था इक्वेशन एडिटर यूज़ करने को, तो फिर मैंने सिर्फ टाइपिंग के साथ ही किया था पूरा पेपर।
hmm hmm हाँ।
और अभी when I saw the videos तो उसमें इक्वेशन एडिटर को भी यूज़ किया हुआ है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा है।
हाँ, देखो हमने क्या है, नहीं मैं बता रहा हूँ, हमने दोनों मेथड से करवा दिया, ठीक है। आपने शायद अभी पूरा देखा नहीं है, आप जब पूरा देखेंगे तो हमने इक्वेशन एडिटर से भी कराया है और हमने लाइक नॉर्मल वे से भी कराया है, ठीक है। Because पहले क्या हुआ था, हमने जब इक्वेशन एडिटर के वीडियोस रिकॉर्ड कर लिए थे तब तक आईएफओ के तरफ से कोई नोटिफिकेशन नहीं आया था, ठीक है। तो हमने इक्वेशन एडिटर वाले भी वीडियोस डाल रखे हैं, एंड जैसे we got the fresh notification कि भाई अब हम लोग को ऐसा दरकार नहीं है कि इक्वेशन एडिटर में ही करना है, तो इसलिए हमने बोला वीडियो को डिलीट नहीं किया है, ठीक है। हमने दोनों मेथड से ही बताया है, तो आप अगर पूरा देखेंगे तो आपको दोनों मेथड से ही है। बट जब सिंस आईएफओ ने बोल दिया है कि इक्वेशन एडिटर यूज नहीं करना है, उसका वीडियोस आप लोग देख के रखो, क्योंकि आप लोगों को कभी भी काम लग सकता है, बट उसको यूज करने का दरकार नहीं है।
Okay sir. Also sir, project appraisal जैसे आपने लाइव क्लास में करवा दिया था, उसके पहले मैंने रिकॉर्डेड क्लास देख ली थी, तो फिर मैंने क्वेश्चंस खुद से करने का कोशिश किया, बट वो नहीं सॉल्व हुए थे, मतलब मुझे पूरा दो दिन लग गया पूरा कंपाइलर करने में सिर्फ प्रोजेक्ट अप्रेजल का।
हम्म, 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 हम्म।
तो it got a bit hard कि सारे क्वेश्चन समझ नहीं आ रहे थे and.
First time, first time में माइक ऑफ कीजिए। फर्स्ट टाइम में तुम लोग कुछ भी करोगे तुम लोग को डिफिकल्ट लगेगा, एंड खास करके प्रोजेक्ट अप्रेजल हो गया, बॉन्ड्स हो गया, तो ये तो फर्स्ट टाइम कर रहे हो ना। अब देखो, अब ये सोचो जब सेकंड टाइम करोगे तो उससे थोड़ा आधा टाइम लगेगा, फिर एक बार और करोगे तो सम्स को मार्क करके रखना is also very important. अगर तुम लोग का सम्स थोड़ा प्रॉपरली मार्क्ड रहेगा ना, तुम लोग को कोई टाइप का प्रॉब्लम ही नहीं होगा। सम्स को थोड़ा प्रॉपरली मार्क करके रखेंगे तो हम लोग को बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सम्स को प्रॉपरली मार्क करके रखना, बहुत लोग तो स्टार बनाते हैं, ट्रायंगल बनाते हैं कि हाँ भाई मेरे को ये ये सम्स को ऐसे ऐसे करके करना है, तो सम्स को थोड़ा प्रॉपरली मार्क करके रखो कि सेकंड टाइम में मेरे को ये सब चीज करना है। और बाकी तो मैं जब क्लास लेता हूँ तो तुम लोग पूछा करो, तुम लोग पूछोगे नहीं, क्लास में नहीं आओगे तो थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम हो गई। आराम से पूछो, जब जब तुम लोग का मन करे तब तक पूछो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। एकदम आराम से तुम लोग पूछ सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यस आदेश बोलो, आदेश तुमको कितना दिन हुआ ज्वाइन किए? ट्वेंटी फोर्थ को ज्वाइन किए थे। कैसा चल रहा है अभी तुम्हारी तैयारी? लोन शेड्यूल पे सारा Classes देख लिए तुम?
ठीक है, देखो मैं फिर से बोल रहा हूं, कोई भी क्लास को स्किप नहीं करना। अगर कोई बच्चा मेरा सारा क्लास देख लेता है तो बच्चा वैसे ही पास है, क्योंकि उसमें सब चीज करा दिया। एंड जो लाइव क्लास मैं करा रहा हूं, मैं कोई भी वीडियो डिलीट नहीं करता, मैं सारा क्लास डाल देता हूँ। तुम लोग जितना देख सकते हो आराम से देखो, पूरा दिन मेरे को चला के रखो। फोन पे चाहिए तो फोन पे ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बस फोन में क्या होता है, दो डिवाइस में करने में देखो थोड़ा प्रॉब्लम होता है कि मतलब एक जगह पे डी रजिस्टर करके फिर वो सब प्रॉब्लम होता है, इसलिए एक ही डिवाइस पे रखो, आराम से पूरा पूरा दिन धीरे धीरे करके पढ़ो। जब ब्रेक लेने का मन करे तब ब्रेक करो, ठीक है। कुछ नहीं समझ में आए, लाइफ में कोई प्रॉब्लम लगे कि हाँ पढ़ाई नहीं हो रहा है तीन चार दिन में, हफ्ता भर लगातार स्किप हो रहा है, कोई प्रॉब्लम हो रहा है, तो तुम लोग मेरे को कॉल कर सकते हो, हम उसका Best सोल्यूशन जितना हो सके तुम लोग को देंगे। यस बोलो, कौन रे हैंड रेस किया है? यस हाँ,
सर ये सर ये अपन दो डिवाइस पे कैसे कनेक्ट कर सकते हैं?
दो डिवाइस के लिए तुमको हमको रीजन देना पड़ेगा पहले तो, ठीक है, कि तुम क्यों करना चाहते हो, ठीक है। अगर मेरे को लगेगा मेरे को करना चाहिए तो ही मैं करूंगा। और उसमें क्या,
नहीं सर क्योंकि अ, इस लैपटॉप पे कई बार ऑफिस का काम होता है तो फिर वो लैपटॉप मेरे को देना पड़ता है, तो मेरे को फिर दूसरे डिवाइस पे देख, देखना होता है।
अच्छा ठीक है, ठीक है, मैं देख लूंगा, वो तो मैं करवा दूंगा, तुम मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना। बट एक चीज ध्यान में रखना, जब तुम लोग दूसरे डिवाइस में चलाओगे तो पहले डिवाइस में नहीं चलेगा, वो चलेगा एक टाइम पे एक ही डिवाइस में, ठीक है ना। तो वो चीज है, ठीक है, हाँ वो चीज है।
Okay sir.
और yes Gursifat Kaur,
Sir semester six के एग्जाम शुरू हो रहे हैं टेंथ जून से। तो यस सर.
टेन जून से, अच्छा टेन जून से कब तक होगा?
सर ट्वेंटी जून तक है।
दस से बीस होगा ना, तो ठीक है।
यस।
देखो मेरा अभी टारगेट ये है, मैं अपना टारगेट्स क्लियर कर देता हूँ। अभी मैं थोड़ा टाइम सी टी वन के पोर्शंस में ही रहूंगा, ठीक है। जैसे ये वाला जो वीक है मैं पूरा सी टी वन के पोर्शंस में ही रहूंगा, तो I guess आपका दो तीन दिन तो वहां निकल जाएगा। और नेक्स्ट वीक में जैसे आपका ट्वेंटी को खत्म हो रहा है, तो नेक्स्ट वीक में मैं मान लो तीन चार क्लास जो भी रखता हूँ, थोड़ा बहुत जो भी आपका मिस होता है वो आप उसके बाद कर लेना। मैं अभी अपना थोड़ा सा पेस को स्लो ही रखूंगा, ठीक है। ऑलमोस्ट एक दिन छोड़ के एक दिन क्लास लूंगा, इनकेस मान लो तीन चार तो क्लास जो भी मिस होता है वो आप लाइक कर लेना, ठीक है।
ठीक ठीक thank you.
ओके हाँ, और बोलो, और बोलो। यशवी मुरारका कैसा चल रहा है तुम्हारा पढ़ाई?
ठीक चल रहा है सर।
कितना हो गया तुम्हारा
प्रोजेक्ट अप्रेजल तक हो गया है।
प्रोजेक्ट अप्रेजल? तो हो गया, तुम पहले का पोर्शन रिवाइज की हो?
हम्म।
ठीक है। यस अनुश्री बोलो।
सर मतलब मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है कि स्पीड में क्वेश्चन सॉल्व नहीं होते। जैसे अभी आपने क्विज भी लिया था तो उतने ज़्यादा स्पीड में नहीं हो पा रहे थे, मतलब जैसे टाइम निकल जाता था ऐसा करके।
थोड़ा टाइम लगेगा देखो, मतलब, अ, स्पीड का तो मैं क्या बताऊं, मतलब तुमको उस चीज को थोड़ा बार बार प्रैक्टिस करना पड़ेगा। मतलब तुम जितना बार प्रैक्टिस करेगा धीरे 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 करके वो स्पीड बढ़ेगा। एक बार, दो बार, तीन बार जब प्रैक्टिस करेगा तो क्या तुम्हारा माइंड उस तरीके से काम करने लगेगा, तो वो चीज है। एंड थोड़ा बहुत तुम लाइक थोड़ा बहुत सुबह मेडिटेशन वगैरह ट्राई कर सकती हो, उससे थोड़ा फोकस बिल्डअप होता है, डिसिप्लिन आता है बेसिकली लाइफ में। तो तुम लोग फिर इधर उधर मोटिवेशन के लिए नहीं जाओगे, इतना सारा जो आजकल मोटिवेशन देने लग गए लोग, तो वो सब मोटिवेशन के लिए नहीं जाओगे। यस अक्षत।
सर हम लोग आईएआई में इक्वेशन एडिटर यूज़ कर सकते हैं ना?
क्या चीज?
आईएआई के एग्जाम में इक्वेशन एडिटर यूज।
हाँ, तुम, तुम यूज कुछ भी कर सकते हो, तुम यूज कुछ भी कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, तुम यूज कुछ भी कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है।
ठीक है।
अब जैसे कैसे डिवाइड करना मैं फिर से बता रहा हूँ, ठीक है, किस तरीके से अपने को डिवाइड करना चाहिए। अब जैसे मान लो पेपर ए पेपर बी, पहला बात तो पूरा इक्वल एफर्ट देना है, और इस वीक से जब हम लोग एमएस वर्ड का लाइव क्लास कराएंगे, शिवांगी मैम लेंगी, तो उसको क्या है कि डेली फिर आधा आधा एक एक घंटा करके एमएस वर्ड पे भी प्रैक्टिस करना है, ठीक है। अभी जैसे मान लो हंड्रेड परसेंट पेन और पेपर पे हो, कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे करके थ्री मंथ्स में जीरो परसेंट पेन और पेपर में आएंगे, ठीक है। फर्स्ट पेपर है तो हो सकता है थोड़ा टाइम लगेगा समझने में चीजों को, लेकिन सीरियस हो तो नेक्स्ट पेपर से फिर प्रॉब्लम ही नहीं होगा, ठीक है। तो एकदम अच्छे तरीके से अभी इसको प्रिपेयर करो। And the student those have joined us new, I will request all of you कि तुम लोग अभी बस खाली दो वीडियो पेपर ए का और दो वीडियो पेपर बी का कंसिस्टेंटली देखो, देखो मोटा मोटी तुम लोग का सिलेबस दो हफ्ता में पूरा कैचअप हो जाएगा, ठीक है। और किसी को कोई भी डाउट है तो तुम लोग अभी पूछ सकते हो, बोलो। कुणाल पंजवानी बोलो। यस।
सर अभी एक से नॉर्मल जनरल क्वेश्चन है सर, जैसे अभी अभी ट्वेल्थ में सर प्रमोशन जस्ट हुआ ही है, तो अभी नॉर्मल कॉलेजेस वगैरह कुछ ज्वाइन नहीं किया और नॉर्मल फॉर्म्स भी आउट नहीं हुए।
हम्म हम्म हम्म।
तो सर जैसे अभी जैसे अभी हम फॉर्म्स आउट होंगे तो सर हमें रेगुलर के लिए अप्लाई करना चाहिए या करस्पॉन्डेंस, मतलब कैसे होना चाहिए? मतलब अगर हम
ये रेगुलर करस्पॉन्डेंस क्या होता है?
मतलब सर जैसे अगर हम रेगुलर डेली मतलब एक कॉलेज ज्वाइन करते हैं और डेली वहाँ जाते हैं पढ़ने, और एक हमने प्राइवेट ले लिया
हाँ जाना है, जाना है, जाना है, जाना है। ये सब थोड़ा एक बार रिजल्ट आउट होने तो सुनो, रिजल्ट आउट होगा ना तो जितने भी ट्वेल्थ के बच्चे हैं उसको लेके मैं फिर से एक सेशन करवाऊंगा कि विच कॉलेज इज Best, मैं बता दूंगा कौन सा प्रोज एंड कौन सा डिग्री कौन सा सूट करेगा, तो वो वाला सेशन तुम अटेंड करना, उसमें हम पूरा बता देंगे, ठीक है।
तो तो हम्म वही। ओके।
अभी जितना टाइम है इसको अच्छे तरीके से यूटिलाइज करो, ठीक है। So thank you all of you, thank you for joining us, ठीक है। सो यस, अगर किसी का कोई भी डाउट वगैरह होता है तुम लोग मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, फिर तुम लोग कॉल भी कर सकते हो, ठीक है। Thank you, okay.